चलिए नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Mujavdiya manish चैनल पर। और आज मैं आपको पूरा पीएटी जो आपकी जो अभी तीन एग्ज़ाम आई हैं, व्यापम पे अभी तीन एग्ज़ाम आई हैं, तो मैं आपको आज तीनों के पूरा डिटेल में बता दूंगा, ठीक है। पीएटी का बताऊँगा, फिर डाहेट का बताऊँगा, पीवीएफटी का बताऊँगा, है ना। तो तीनों का वीडियो अभी आपको दस दस मिनट में सबका मिल जाएगा। तो पूरा डिटेल सभी का बता देता हूँ। और कल से आपकी सारी क्लासें स्टार्ट हो रही हैं, तो जिनको भी ऐड होना है बिल्कुल ऐड हो जाना। ये दिए हुए नंबर हैं, इस पर जिनको भी फ्री क्लासें स्टार्ट हो रही हैं कल से, तो जिनको भी अगर ऐड होना है तो ये इस नंबर पर ऐड हो जाना। चलिए, पहला आपकी जो आई है P A T, P A T का जो फुल फॉर्म होता है प्री एग्री एग्रीकल्चर टेस्ट, ठीक है। इसकी परीक्षा, इसका जो नोटिफिकेशन आया है आज आया है उनतीस तारीख को। इसके जो भरने की जो तिथि होती है प्रारंभिक, जो प्रारंभ होगी फॉर्म भरने की, वो होगी बारह दस से, और आखिरी डेट होगी छब्बीस दस। मैं इसके बारे में पूरा बता दूंगा, छब्बीस दस। और आवेदन आप भरने के टाइम अगर कोई गलती हो जाती है तो उसको जो संशोधन होती है वो इकतीस दस के दिन आपकी संशोधन हो जाएगी। और इसकी जो परीक्षा डेट होती है, परीक्षा की तारीख है पाँच से सात दिसंबर, रविवार, सोमवार, मंगलवार, पाँच, छः और सात, तीन दिन इसकी पीएटी की डेट है। अब आपको पेमेंट, परीक्षा शुल्क जनरल वालों के लिए लगते हैं पाँच सौ रुपये, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए लगते हैं ढाई सौ रुपये, है ना। जनरल वालों के लिए पाँच सौ और S C, S T, O B C और जो भी आते हैं पिछड़ा वर्ग में उनके लिए दो सौ पचास रुपये। और क्या क्या है वो भी बता देता हूँ। परीक्षा का समय रहता है वो तो आपको कोई दिक्कत नहीं। और क्या क्या है इसमें वो पूरा आज देख लेते हैं। इसकी पीडीएफ भी मैं आपको टेलीग्राम में डाल दूंगा या मुझे व्हाट्सअप कर देना, बाद में दे देंगे। पीएटी के लिए देखो, इसमें अलग अलग कैटेगरी होती है। PAT, PAT प्री एग्रीकल्चर test, ये नियम पीएटी परीक्षा प्रवेश नियम दो हज़ार इक्कीस कहलाएगा, जो कि मध्य प्रदेश शासन किसान कल्याण तथा कृषि विकास विभाग बी ए <coughs> जिन्होंने जिनका पाठ्यक्रम बीएससी ऑनर्स कृषि से है वो चार वर्ग का है और प्रवेश स्थिति ये रहेगी। इसमें योग्यता क्या होनी चाहिए? अगर आपको ये वाला करना है, बीएससी ऑनर्स कृषि वाला करना है, तो इसमें जो योग्यता है माध्यमिक शिक्षा मतलब बारहवीं पास होना चाहिए और किसी भी एक में, भौतिक में, रसायन में, गणित, जीव विज्ञान, कृषि, कृषि किसी में भी एक में आपको ट्वेल्थ आपने किया हुआ होगा। कहीं कहीं में आपका सब्जेक्ट रहा होगा भौतिक, रसायन एवं निम्न में से कोई एक गणित, जीव विज्ञान या कृषि, मतलब ग्यारहवीं में आपका इनमें से एक सब्जेक्ट रहा होगा। बीएससी अगर ये वाला करना है तो इसमें भी जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान, ठीक है। चलिए बीटेक करना है भौतिक, रसायन, गणित, अंग्रेजी विषय के साथ एक, ठीक है। इन चारों पाठ्यक्रमों की प्रवेश परीक्षा में वे छात्र भी सम्मिलित हो सकते हैं जो इस वर्ष माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश की दसवीं बारहवीं की परीक्षा उत्तीर्ण की है।
ठीक है, जो बारहवीं पास हो चुके हैं और जो रेगुलर बारहवीं में आए हुए हैं वो भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन बारहवीं का रिजल्ट आने के बाद ही उनको ले लिया जाएगा, वो बाद में देखेंगे। पात्र नहीं होंगे, उत्तीर्ण न होकर बाद की परीक्षा उत्तीर्ण होते हैं वे प्रवेश के पात्र नहीं होंगे। ठीक है, बारहवीं पास होना चाहिए। और क्या क्या है इसमें देख लेते हैं पूरा। देखो इसमें आयु सीमा नहीं दे रखी, इसमें क्या लिख रखा है, आयु सीमा प्रवेश हेतु न्यूनतम एवं अधिकतम आयु निर्धारित नहीं है, मतलब कोई भी इसमें डाल सकता है। जिन्होंने बारहवीं में क्या किया हो, भौतिक, रसायन या गणित से डिप्लोमा प्राप्त किया हो ग्यारहवीं बारहवीं में, ठीक है, कोई भी, भी एज, कोई भी एज होनी चाहिए, है ना, इसमें ये नहीं दे रखा है। ओके, और क्या क्या है, आप फॉर्म डालोगे उसमें आपको उस टाइम पे अगर एज का होगा तो उस टाइम पे ही बता देगा वो। और कोई है इसमें कुछ देख लेते हैं। ये सब आपको पढ़ना पड़ेगा आराम से, एक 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 चीज़ आपको पढ़नी पड़ेगी, है ना। बीएससी योग्यता, बीएससी पाठ्यक्रम में प्रवेश होने छात्र भी सम्मिलित हो सकते हैं जो इस वर्ष माध्यमिक शिक्षा में टेन प्लस टू समय में या होने वाले, किंतु इस छात्रों को उपयुक्त में प्रवेश हेतु चयन तभी मान्य होगा जब वे प्रवेश के समय के समय में की अंक सूची प्रस्तुत करेंगे। अच्छा, आप अगर बारहवीं में हो, है ना, और अगर आप बारहवीं में होने के बाद अगर आप पास हो गए तो आपको ये लेंगे नहीं। क्यों नहीं लेंगे? जहाँ तक आपके बारहवीं का रिजल्ट इनको नहीं बताओगे वहाँ तक ये लेंगे नहीं। तो बारहवीं पास होना चाहिए, वही फॉर्म डाल सकते हैं इसमें, है ना। ये पूरा आपको पढ़ना है आराम से, एक एक चीज़ है, है ना। पूरा मैं आपको टेलीग्राम पर दे दूँगा, व्हाट्सअप पे दे दूँगा, जो भी जहाँ पे आएगी वहाँ पर दे दूँगा। मैं आपको इसका syllabus बता देता हूँ, है ना। तो और इसमें माइनस मार्किंग है, है ना। और जो हमारे साथ जुड़ना चाहते हैं इस नंबर पर मैसेज करके जुड़ जाना, बिल्कुल फ्री क्लास है, है ना। अगला और क्या क्या है इसमें, माइनस मार्किंग नहीं है इसमें, है ना। syllabus देख लेते हैं अब क्या क्या पूछेगा इसमें। जो खास खास चीज़ें मैंने आपको पूरा बता दिया है, एग्ज़ाम तारीख भी बता दी है, है ना। हाँ, ये देख लो, आपको डेली अपन जो पढ़ रहे हैं, आपकी जो विज्ञान में फिजिक्स आएगा, ठीक है, फिजिक्स आएगा आपका, फिर आएगी आपकी केमिस्ट्री, फिर आएगा आपका गणित। अगर सब्जेक्ट अगर गणित होगा तो गणित आएगा, और विज्ञान होगा तो विज्ञान क्या आएंगे, ठीक है। बायोलॉजी आएगा, प्राणी शास्त्र आएगा, है ना। जूलॉजी पढ़ रहे हैं अपन, बायोलॉजी पढ़ रहे हैं, फिजिक्स पढ़ रहे हैं, केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं, जो अपन Pnst में पढ़ रहे हैं वो का वही इसी में आएगा, है ना। कृषि के लिए अगर आपने कृषि वाला सिलेक्ट किया है तो आपको गणित का पेपर भी देना पड़ेगा, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं, है ना। वहाँ पर आप जो ऑनलाइन फॉर्म भरोगे ना वहाँ सब आ जाएगा। और इसमें कोई और कुछ आपके syllabus जो आप वहाँ पर चूज़ करोगे ना, वहाँ पर उस हिसाब से आपको एक पेपर अलग से आएगा, वो सौ नंबर का, है ना। और इसमें कोई वो देख लेते हैं, पचास नंबर की आपकी फिजिक्स आएगी, पचास नंबर की केमिस्ट्री आएगी और सौ नंबर का मैथ्स का पेपर आएगा, दो सौ नंबर का आएगा। किन किन के वाले देखो, आपने अगर पाठ्यक्रम में ये कर रखा होगा ना तो आपकी ये वाला आ जाएगा, है ना। और अगर आपके पाठ्यक्रम में आपने ये कर रखा होगा तो आपके ये वाले आ जाएंगे। आपने पाठ्यक्रम में ये कर रखा होगा तो ये आएंगे, आपका पाठ्यक्रम में ये है तो ये आएंगे, है ना। Syllabus फिजिक्स केमिस्ट्री तो आएगी आएगी। और क्या क्या है आपके, और देख लेते हैं। आपको इसको पूरा एक बार पढ़ना भी पड़ेगा, मैंने आपको पूरा एक बार बता दिया है क्या क्या खास खास है इसमें। एज भी वो भी दे रखी है, चेस्ट और वो भी एक मिनट में देख लेता हूँ, अगर नहीं होगी तो कोई दिक्कत नहीं। बहुत बड़ी इसमें जो जो है आप एक बार पूरे देख लेना, मेरी तरफ से मैंने आपको एक बार बता दिया। डाहेट का और वो भी बता देता हूँ मैं आपको, है ना। और अगर वीडियो पसंद आता है तो लाइक शेयर कर देना। और कल सुबह साढ़े छः बजे से आपकी सारी क्लास स्टार्ट हो जाएगी। हम्म। यहाँ पर इन्होंने दे रखी शारीरिक योग्यता बीएससी वानिकी ऑनर्स पाठ्यक्रम में प्रवेश हेतु प्र, हेतु प्रत्याशियों को प्रवेश के पूर्व निम्न अनुसार शारीरिक मतलब बीएससी वानिकी ऑनर्स पाठ्यक्रम में प्रवेश हेतु प्रत्याशी को प्रवेश के पूर्व निम्न अनुसार शारीरिक स्तर पर प्राप्त करना होगा। हाइट होगी वन एक सौ तिरसठ सेंटीमीटर और चेस्ट होना चाहिए चौरासी सेंटीमीटर, ये होना चाहिए आपकी, है ना। और जो भी होगा मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया है। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, और अगर हमारे FREE GROUP में ऐड होना है तो इस नंबर पर आप मैसेज कर देना। इसके बाद मैं आपको दो वैकेंसियाँ के और बारे में बता देता हूँ। आपका वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, इसमें सारे वीडियो हैं वो आराम से देखें। कल से आपकी सारी क्लासेस स्टार्ट हो रही है।